फर्स्ट सेंटेंस क्या होगा क्वेश्चन नंबर टू फर्स्ट पार्ट के लिए? Let the speed of boat in still water be still water be how much x kilometre per hour लिख दें। X kilometre per hour और स्पीड ऑफ स्ट्रीम लिख दो। स्पीड ऑफ स्ट्रीम वो लिख देते हैं अपन y किलोमीटर पर आवर और उसके बाद स्पीड डाउन स्ट्रीम स्पीड डाउन स्ट्रीम लिख देते हैं। ऐड हो जाएगी x plus y kilometres per hour ठीक है? और स्पीड अपस्ट्रीम यू एस मतलब अपस्ट्रीम वो आप तो पूरा लिखना शॉर्ट में मत लिखना x minus y kilometre per hour अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बताओ कि Ritu can row downstream 20 kilometre in two hours तो फॉर्मूला क्या लिखें? फॉर्मूला लिखेंगे हम time is equal to distance upon speed तो बताओ यहाँ से क्या मिला कि टाइम तो टू आवर्स है और डिस्टेंस कितना है ट्वेंटी किलोमीटर्स और स्पीड कितनी है x प्लस वाई तो ये हमारी इक्वेशन वन हो जाएगी। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो x plus y is equal to twenty upon two यानी टेन यानी x plus y is equal to ten आ गया। ये फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगी। ऐसे सेकंड इक्वेशन बनवाओ। फाइंड हर स्पीड कहता है and upstream four kilometre in two hours four kilometre in two hours तो t is equal to distance upon speed तो टाइम कितना लिया इसने? इसने कहते हैं कि दो घंटे लगेंगे। फोर किलोमीटर के लिए दो घंटे लगेंगे। ठीक है? तो for four kilometre it will take two hours तो हम लिखेंगे two is equal to distance upon speed distance कितना है? फोर किलोमीटर और टाइम कितना स्पीड कितना है? X माइनस वाई तो हम इसको सॉल्व करके लिखेंगे x minus y is equal to four upon two और फोर अपॉन टू क्या होता है? Two this is second equation तो आप इन दो इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो x और y की वैल्यू आ जाएगी। X किसकी स्पीड है? बोट की। और y किसकी स्पीड है? स्ट्रीम की। तो इस तरह से हम दोनों को सॉल्व कर लेंगे। So this is was the first question अब question number two second part इसको हम सॉल्व करें। तो कहाँ सॉल्व करें? एक ब्लैंक पेज ले लेते हैं, इस पे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन वापस पढ़ लेते हैं। Two women and five men can together finish an embroidery work in four days है ना? तो two women and five men can finish embroidery work in four days while three women and six men Three women and six men can finish in 3 days. Find the time taken by one woman alone to finish the work and also time taken and the taken by one man alone. तो इसको करने के लिए जो पूछा है उसी को हम मान लेते हैं कि मान लेते हैं कि एक वुमेन को पूरा काम करने में कितने दिन लगेंगे, एक्स दिन लगेंगे, और एक मैन को पूरा काम करने में वाई दिन लगेंगे। तो जो पूछा है वो वही हम अज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान से समझना है, ये ऐसा हमने क्वेश्चन अभी तक नहीं किया है, तो ये वर्क वाला क्वेश्चन बोलेंगे। तो इसको कैसे करते हैं, आ, मैं इसको सेंटेंस को कुछ इस तरह से फ्रेम करूँगा कि let the number of days, let in X days one women can finish one work, ऐसे लिख देते हैं इसको, ठीक है। तो आपको जल्दी समझ में आएगा इससे। So let us write down question number 2 second part, और इसमें ये क्या कह रहा है, let women, a woman take X days to finish, finish how much work, one work. तो अब लिखते हैं let a man take y days। तो इसको थोड़ा सा दूर जाके लिखना चाह रहा हूँ मैं इसको, तो इसको थोड़ा सा मैं इरेज करके और फिर से लिखूंगा मैं, ठीक है। इससे पहले कि हम अगला सेंटेंस लिखें तो यहाँ पे लिखेंगे एक दिन में कितना काम करेगा। Let a woman take X days to finish one work. तो एक दिन में कितना फिनिश होगा काम। एक बात बताओ, अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, कोई भी आंसर कर सकता है यहाँ पर, प्लीज़ आंसर इट। तो अगर आ, दो दिन में कोई एक वुमेन पूरा काम कंप्लीट करती है तो एक दिन में कितना काम कंप्लीट करेगी, कोई बता सकता है? एक दिन में कितना काम कंप्लीट करेगी? दो दिन में पूरा काम कंप्लीट होता है तो एक दिन में कितना हो जाएगा, यानी आधा हो जाएगा, हाफ।
आधा।
और अगर तीन दिन में पूरा एक काम खत्म करते हैं तो एक दिन में कितना होगा? तीन दिन में पूरा काम खत्म करते हैं तो एक दिन में कितना काम खत्म होगा, कौन बताएगा, जल्दी बताओ, कौन बताएगा?
One by third.
One by three, very good, ठीक है। वुमेन टेक, अच्छा, या इन वन डे लिख देते हैं, in one day women completes, in one day women, one women, ठीक है, one women completes how much work, कोई बताएगा इसमें कितना काम कर लेगी? एक दिन में एक काम, तो एक दिन में कितना काम, एक दिन में तो one upon X work complete कर लेगी। Do you agree all of you? अगर एक दिन में एक काम खत्म करती है तो एक दिन में कितना काम खत्म करेगी, वन बाय एक्स, तो एक दिन का काम आ गया। ऐसे ही मैन के लिए लिखेंगे, let a man take y days है ना टू फिनिश वन वर्क। तो उसके बाद बताओ कि उसको एक दिन में कितना काम कर लेगा। तो in one day one man completes how much work, completes one upon y of the work. Y दिन में पूरा काम खत्म होता है तो एक दिन में तो वन अपॉन वाई वर्क होगा। ठीक है, ये चार सेंटेंस समझ में आ गए तो बहुत आसानी से आप इक्वेशन बना सकते हो। अगर यहाँ तक नहीं समझ में आया तो फिर से पूछ लो। क्या लिखा है इसमें हमने, the age of, age of two friends Ani and Biju differ by 3 years. Ani की एज हमने एक्स मान ली, बीजू की एज वाई मान ली। लास्ट में यही पूछा है find the age of Ani and Biju. जो पूछता है ना उसी उनकी एज मान लेते हैं और वही हम अज्यूम करते हैं। तो अनी की एज पूछी, अनी की एज एक्स मान ली, बीजू की एज पूछी, बीजू की एज वाई मान ली। तो कहते हैं the age of two friend Ani and Biju differ by 3 years. तो हमने अनी को बड़ा मान लिया, बीजू को छोटा मान लिया। तो एक्स माइनस वाई क्या लिख दिया, 3। डिफर मतलब माइनस करेंगे, तो x minus y is equal to 3, first equation आ गई। तो अब बात कर रहे हैं अनी के फादर की। Ani's father Dharam is twice as old as Ani. तो अनी की एज अगर एक्स है तो उसके फादर की एज ट्वाइस है, ट्वाइस है मतलब टू एक्स हो जाएगी। तो हमने इसलिए इसके नीचे फादर की एज टू एक्स लिखी है। अब अगले थर्ड सेंटेंस में बोलता है Biju is twice as old as his sister Kathy. Biju की एज दुगनी है, बीजू की एज दुगनी है, किससे दुगनी है, उसके सिस्टर कैथी से, डबल है उसकी एज। तो बीजू की एज अगर डबल है तो उसकी सिस्टर की एज तो आधी हो जाएगी उसके। तो अगर बीजू की एज वाई है तो कैथी की एज तो वाई बाई टू हो जाएगी। अगर बीजू की एज ट्वेंटी ईयर्स है तो कैथी की एज तो हाफ होगी, टेन ईयर्स होगी। तो बीजू की एज अगर वाई है तो कैथी की एज वाई बाई टू होगी। तो हमने कैथी की एज वाई बाई टू लिख दी। और आगे कहता है the ages of Kathy and Dharam differ by thirty years. तो फादर तो बड़े होते हैं और कैथी तो सिस्टर है वो छोटी होगी। तो धर्म की एज माइनस कैथी की एज, धर्म की एज टू एक्स और कैथी की एज वाई बाई टू, दोनों का डिफरेंस कितना दिया है, थर्टी ईयर्स। तो अब इसको सॉल्व कर सकते हैं किसी भी मेथड से। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। कहते हैं one says give me hundred, give me hundred, give me hundred friend, I shall then become twice as rich as you. मैं तुम्हारे से जो है जितना तुम्हारे पास पैसा उसका डबल पैसा मेरे पास होगा अगर आप मुझे हंड्रेड रुपीज़ दोगे, ऐसा बोल रहा है। तो एक ने दूसरे को कहा, तो कहते हैं द अदर रिप्लाईज, तो दूसरे ने कहा इफ यू गिव मी टेन, अगर तुम मुझे दस रुपये देते हो, I shall be six times as rich as you, तो तुम्हारे पास जितना पैसा बचेगा उसका सिक्स टाइम्स पैसा मेरे पास हो जाएगा, ऐसा बोल रहा है। तो tell me what is the amount of the respective capital. और ये कहाँ से लिया गया, बीज गणित से लिया है। ये भास्करा सेकंड जो है मैथमेटिशियन थे, उनकी एक किताब है बीज गणित, उसमें से लिया गया।
तो चलो मान लेते हैं ये दो फ्रेंड्स, एक का नाम है ए और दूसरे का नाम है बी, ठीक है। तो एक का नाम ए मान लेते हैं और दूसरे का नाम मान लेते हैं बी। तो ये तो क्वेश्चन नंबर वन था और अब ये क्वेश्चन नंबर टू, इसकी क्वेश्चन बनाएंगे हम। तो क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहता है कि ए के पास मान लो शुरुआत में कितने रुपए थे, मानो इसके ए के पास एक्स रुपीस थे और बी के पास वाई रुपीस थे मान लो। तो अब एक्स बोल, बोल रहा है वाई को या ए बोल रहा है बी को, अगर आप मुझे हंड्रेड रुपीज़ दे दो तो हंड्रेड रुपीज़ किससे लिए, हंड्रेड रुपीज़ ने बी से लिए, तो हंड्रेड रुपीज़ के पास ऐड हो गए। तो कहता है मेरे पास दुगने पैसे होंगे, आपके पास जितने पैसे रह जाएंगे ना उसके दुगने। अब बी वाले के पास कितने पैसे रह गए, पहले तो उसके पास वाई रुपीज़ थे और हंड्रेड उसने दे दिए, हंड्रेड दे दिए तो उसके पास वाई माइनस हंड्रेड रह गए, तो वाई माइनस हंड्रेड रह गए तो उसको ट्वाइस करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो उसके पास ट्वाइस पैसा हो जाएगा ए के पास। पहले ए के पास एक्स रुपीज़ थे, बी के पास वाई रुपीज़। ए ने बोला बी को कि अगर आप मुझे सौ रुपये देते हो तो सौ रुपये ले लिए उससे, तो एक्स के पास, ए के पास कितने पैसे हो गए, एक्स प्लस हंड्रेड, और बी के पास कितने रह गए, वाई माइनस हंड्रेड। तो ये कहता है, ए कहता है कि मेरे, मेरे पास आपसे दुगने पैसे हो जाएंगे, तो हम क्या कह रहे हैं वाई माइनस हंड्रेड को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए के पैसे आ जाएंगे। तो ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगी, इसको सॉल्व करोगे फर्स्ट इक्वेशन मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं क्या मिलता है भाई। तो x माइनस टू वाई और is equal to minus two hundred और माइनस हंड्रेड, तो माइनस थ्री हंड्रेड कर सकते हैं इसको चाहो तो। ये फर्स्ट इक्वेशन, तो कैसे ही लिख लो आप इसको। तो ऐसे ही सेकंड इक्वेशन बनाने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। तो सेकंड इक्वेशन के लिए अगला सेंटेंस पढ़ते हैं अपन। तो if you give me ten, अब ये कौन बोल रहा है, ये सेकंड वाला पर्सन बोल रहा है, क्या था, अगर मुझे दस रुपये दोगे, यानी बी वाला बोल रहा है कि अगर मुझे दस रुपये दोगे, यानी वाई में वाई प्लस टेन कर दें, तो फिर एक्स के पास क्या बचेगा, एक्स माइनस टेन बच जाएगा, क्योंकि दस रुपये उसने इसको दे दिए। तो कहते हैं if you give me ten I shall be six times as rich as you. तो वाई के पास तो वाई प्लस टेन हो गए और एक्स के पास एक्स माइनस टेन रह जाएंगे। तो फिर से मैं लिख रहा हूँ, क्या लिखेंगे, पहले शुरुआत में ए के पास और बी के पास, इसके पास एक्स थे, इसके पास वाई थे। अब इसने क्या किया, दस रुपये ले लिया, बी ने दस रुपये ले लिए, किससे ले लिए, ए से। तो ए के पास कितने रह गए, एक्स माइनस टेन रह गए। अब ये बी कहता है कि मेरे पास तुम्हारे से सिक्स टाइम्स ज़्यादा पैसे हैं, तो y plus ten is equal to six times x minus ten. इस तरह से हमारी सेकेंड इक्वेशन बन जाएगी। तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दोगे तो ये जाएगा सिक्स एक्स माइनस वाई और सिक्सटी को माइनस सिक्सटी को उधर ले जाएंगे तो इज इक्वल टू सेवेंटी। ये सेकेंड इक्वेशन आप सॉल्व करना और आंसर निकालने की कोशिश करना, खुद भी इक्वेशन बनाना है ना, कोशिश करना फिर से आप इसको इक्वेशन को बनाओ तो देखते हैं बनती है आपसे कि नहीं।
क्वेश्चन नंबर 3 पे आ रहे हैं हम। A train covered a certain distance at a uniform speed. Uniform speed से कुछ डिस्टेंस कवर किया एक ट्रेन ने। अब इसमें देखो इस क्वेश्चन के अंदर कहीं पे भी देखो कहता है train covered a certain distance at a uniform speed. अब यूनिफॉर्म स्पीड पता नहीं क्या है, और आखिर में क्या पूछा है, कहता है find the distance covered by the train. तो हमने डिस्टेंस को अज्यूम करना है कि डिस्टेंस मान लो कितना है, तो या डिस्टेंस अज्यूम कर लेंगे और या फिर हम, अ, स्पीड और टाइम अज्यूम कर लेंगे। स्पीड इंटू टाइम भी तो डिस्टेंस होता है। तो कहता है train covered a certain distance at a uniform speed. तो यूनिफॉर्म स्पीड को क्या मान लें, यूनिफॉर्म स्पीड को एक्स मान लेते हैं। हम्म? तो इस क्वेश्चन के अंदर यूनिफॉर्म स्पीड को एक्स मान लेते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 3 में let uniform speed be is equal to से x kilometre per hour. अब क्या कहता है, if the train would have been 10 kilometre faster, अगर 10 किलोमीटर ज़्यादा फास्ट चलती ट्रेन, ठीक है, तो it would have taken 2 hours less, 2 घंटे उसको कम लगते। तो पहले तो 2 घंटे, पहले तो बताओ टाइम पहले कितना लग रहा था जो 2 घंटे कम लगते, पहले का तो टाइम पता नहीं ना कितने टाइम लग रहा था। तो उसने डिस्टेंस कितना कवर किया वो भी हमें मालूम नहीं है। तो चलो थोड़ी देर के लिए हम ये मान लेते हैं पहले उसको टाइम लग रहा था टी, पहले कितना टाइम लग रहा था, टी टाइम लग रहा था, तो हम उसको लिखेंगे यूजुअल टाइम टेकन। तो यूजुअल टाइम कितना लगता है, यूजुअल यानी रोज उस ट्रेन को टाइम कितना लगता था, टी आवर्स लगते थे, ठीक है, टी आवर्स। तो डिस्टेंस कितना कवर हुआ था बताओ, डिस्टेंस पता लगेगा जब हम, अ, स्पीड इंटू टाइम करेंगे, तो यानी एक्स इंटू टी, रोज इतना टाइम लगना चाहिए, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं फर्स्ट कंडीशन की। तो फर्स्ट कंडीशन क्या है, तो कहता है if the train would have been 10 kilometre faster, तो पहली कंडीशन के लिए हम कह रहे हैं कि 10 किलोमीटर फास्टर होती तो स्पीड कितनी हो जाती, पहले तो एक्स थी और अब एक्स प्लस 10 हो जाती। तो कहता है अगर 10 किलोमीटर ज़्यादा फास्ट हो जाती तो उसको कितने टाइम कम लगता, 2 घंटे कम लगते, 2 आवर्स लेस बोला है इसने। देखो कहाँ लिखा है, 10 kilometre faster it would have taken 2 hours less than the schedule time. Schedule time कितना था, शेड्यूल टाइम तो टी था, शेड्यूल टाइम टी है, तो उसमें अब टाइम कितना ज़्यादा लग रहा है, कितना कम लग रहा है, 2 घंटे कम लग रहे हैं। तो अब टाइम कितना लग रहा है वो लिख देते हैं यहाँ पे। तो टाइम टेकन कितना होगा, time is T minus two, ठीक है।
स्पीड उसने बढ़ा दी, अगर 10 किलोमीटर बढ़ा दें स्पीड, एक बार बताओ स्पीड बढ़ा देंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा कम लगेगा? स्पीड अगर बढ़ा देंगे तो जल्दी पहुंच जाएंगे ना, तो टाइम कम लगेगा। कितना टाइम कम लगेगा? टी माइनस टू आवर्स। और पहले कितने लग रहा था? टी आवर्स लगता था, अब टी माइनस टू आवर्स लगेगा। तो अब बताओ इक्वेशन क्या बनाएंगे? तो इक्वेशन बताओ डिस्टेंस कवर्ड कितना बनाना है, डिस्टेंस डी मान लो कितना हुआ कि speed into time x plus ten into T minus two मान लेते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पे जो डिस्टेंस है उसको हम डी मान रहे हैं, एक्स इंटू टी क्या है? डिस्टेंस। तो डिस्टेंस तो वही कवर करना है, स्पीड बढ़ा दी तो टाइम कम लगेगा। अब हम बढ़ रहे हैं अगले सेंटेंस की तरफ और उससे अगली इक्वेशन बनाएंगे। तो ये हमारी इक्वेशन बन तो गई है, पर इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। चलो पहले तो पहले सिंप्लीफाई करें इस इक्वेशन को। तो चलो लिख देते हैं, इसमें क्या लिखवाओगे कि d is equal to d की जगह हम एक्स टी भी लिख सकते हैं चाहे तो। तो चलो इसकी जगह d लिख देते हैं और यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो x इंटू टी और माइनस टू एक्स और फिर प्लस टेन टी और उसके साथ आएगा माइनस ट्वेंटी। तो आपको पता है एक्स टी को की जगह हम क्या लिख सकते हैं? डी। तो डी से डी कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास क्या बचेगा? Minus two x plus ten t और माइनस ट्वेंटी और इज इक्वल टू ज़ीरो, क्योंकि डी से डी कैंसिल हो गया। तो सिंप्लीफाई कर दो तो क्या आएगा? Minus two x plus ten t is equal to twenty, क्योंकि माइनस ट्वेंटी को हम उधर ले गए। So this is equation one. इसी तरह से हमें सेकेंड इक्वेशन बनानी है, तो सब जने हेल्प करेंगे सेकेंड इक्वेशन बनाने में। तो क्या कहा है यहाँ पे देखो, if the train was slower by ten kilometre per hour, तो दस किलोमीटर कम होती स्पीड। अगर दस किलोमीटर कम होती तो स्पीड, पहले स्पीड क्या थी? पहले तो स्पीड एक्स थी, अब स्पीड क्या हो जाएगी? एक्स माइनस टेन हो जाएगी, स्लो हो गया। तो जब स्लो हो जाएगी ट्रेन तो टाइम कम लगेगा ज़्यादा लगेगा? भाई स्लो हो जाएगी तो टाइम ज़्यादा लगेगा। तो कहता है it would have taken three hours more, तीन घंटे ज़्यादा लगेगा। तो फाइंड द डिस्टेंस कवर्ड, तो डिस्टेंस तो उतना ही कवर करना है। तो चलो अपन फिर क्या लिखें कि फिर से distance into speed into time लिख देते हैं, स्पीड इंटू टाइम से डिस्टेंस आ जाएगा। तो सेकंड इक्वेशन बनाने के लिए इसने क्या किया, टेन किलोमीटर पर आवर इसने स्पीड कम कर दी। तो ये सेकंड पार्ट कर रहे हैं हम इसका। तो x माइनस टेन स्पीड हो गई और टाइम कितना लगा, तीन घंटे ज़्यादा लगे। तो टोटल डिस्टेंस कितना कवर हुआ भाई? टोटल डिस्टेंस तो वही डिस्टेंस मानो डी था, डिस्टेंस डी कवर हुआ, तो मल्टीप्लाई करो तो x इंटू टी फिर प्लस थ्री एक्स और फिर माइनस टेन टी और माइनस टेन इंटू थ्री क्या होगा, minus thirty is equal to D. तो बताओ एक्स टी की जगह हम डी लिख सकते हैं, है ना, स्पीड इंटू टाइम की जगह डिस्टेंस लिख सकते हैं। तो डिस्टेंस तो डी माना है हमने, तो दोनों तरफ से डी क्या हो जाएगा, कट जाएगा। ठीक है रौनक, तो d से d कैंसिल कर देंगे तो क्या मिलेगा भाई, d से d कैंसिल कर देंगे तो इक्वेशन मिल जाएगी three x minus ten t और is equal to thirty. This is your second equation, ठीक है। तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, x और t मिल जाएगा, और x और t को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, x और t को मल्टीप्लाई करेंगे तो डिस्टेंस मिल जाएगा, क्योंकि x क्या है स्पीड और टाइम क्या है, t क्या है टाइम है, तो डिस्टेंस स्पीड इंटू टाइम क्या मिलेगा, डिस्टेंस। तो लास्ट में आप x और t निकाल कर और उनको मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा। So this was about question number 3 and the time is about to get over.